आज हम सिखेंगे transition property, transition property मतलब कि कितने time के लिए जो आप आपने function लगाया है, वो कितने देर तक चलना चाहिए, इसका कैसे हम fix करें, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, as usual मान लो एक बटन बनाते हैं क्लिक नाम से, इसकी styling कर देंगे तो देखो हमें transition का use कर रहा है, all और 6 seconds यानि जो भी transition होंगे, hover के अंदर let me make it here, अब मैंने क्या कर दिए, all transition होंगे 6 seconds के अंदर अंदर, यह देखो, इसे के अदर transition property ठीक है, transition delay लगा दिया, 10 seconds का, यानि अगर हम इसको refresh करते हैं, यह test करते हैं, तो 10 seconds बात color change हो गया, हम अटाएंगे color वाफिस, test करा color change, तो transition delay मैंने 10 seconds का कर दिया है, transition menu कर दिया, all, यानि सारे के सारे transition होने चाहिए, 6 seconds के अंदर अंदर, तो यह देखो, सारे transition होगे 6 seconds के अंदर अंदर, और delay लगा रहा है 10 seconds, तो यानि 6 seconds तक काम सबते रहेगा, touch कर रहें 10 seconds तो तो आप color change हो जाएगा, और हाथ हटाएंगे तो 6 seconds तक दिखते रहेगा, ओ color यह देखो, कैसे color change हो रहे है, तो यह होता है, transition हो transition delay का use, ठीक है,